हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाऊंगी नारियल के लड़ू और वो भी एकदम हलवाई स्टाइल में जैसे बाजार में मिलते हैं ना नारियल के लड़ू विल्कुल वैसे ही विल्कुल आसान तरीके से घर में बनाऊंगी आज में हेलो फ्रेंड्स वैल्कम टू माई चैनल प्रीति रावत मेरे चैनल पर आपका स्वागत है अगर आपको मेरी रेसिपेस पसंद आती है तो प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आने वाली वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब जर अटियमें, 2 चम्माच देऽी घी डालना है घी को अच्छे से गरम कर लेंगे इसके बाद मैं इसमें नार्यल का बुरादा करने कीबाद मैं अलग से निकाल लोगी अब एक कठाई में मैं दूद डालूँगी, फुल क्रीम दूद, मलाई वाला दूद भी आप ले सकते हैं, इसको अच्छे से चला लूँगी, इसको थोड़ा सा गर्म होने के बाद मैं इसमें एड करूँगी, आधी कटोरी चीनी, इसको भी अच्छे से दूद में घुलने दूँगी, दूद में अच्छे से गुल जाए, इसके बाद में इसमें एड करूँगी, आधा कटोरी मिल्क पाउडर, मिल्क पाउडर एड करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, एक दब मावा का टेस्ट देता है ये, खोया जासा टेस्ट हो जाता है इसका, इसको डालना zalप्सनल ह अगर आपके पास है तो आप डालिए, वर्ना इसकिप कर दीजिए, इसको अच्छे से बॉयल कर लेंगे, अब इसमें एड़ करेंगे अपना रोश्ट किया हुआ नारियल का गुरादा, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, देखिए दूद बिल्कुल एब्जॉर्ब कर लिया है नारियल की गुरादा ने इसको दो मिनिट और पकाएंगे इसमें अब एड करेंगे इलाइची पाउडर इससे इसकी खुश्बू बहुत अच्छी आती है इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दिखिए साइट्स बिल्कुल मिक्स्चर ने छोड़ दी है मिक्स्चर हमारा बिल्कुल रेडी है इसको हम एक प्लेन थाली में निकाल लेंगे ठंडा करेंगे एक निट के लिए तरिक थोड़ा गुन-गुनाव है ज्यादा ठंडा भी नहीं है ज्यादा गरम भी नहीं है यहां थोड़ा सा सूखा नारियल का बुरादा ले लिया है मैंने लड़ू बनाना स्टार्ट करते है देखे एक थोड़ा सा तुकडा लेना है मिक्चर का इसको हतेली में ऐसे गोल-गोल भुमाना है और सूखे नारियल में थोड़ा सा रोल कर लेना है इसे और भी टेस्टी भी लगते हैं और दिखने में भी अच्छे लगते हैं हमारे लड़ू देखिए लड्डू बन गया है ऐसी ही और लड्डू बना लेंगे मिक्शर हाथ में लेंगी अच्छे सी हतेलियों के बीच में गोल घुमाएंगे अच्छा देखिए ऐसी और नारियल की बुरादा में थोड़ा सा रोल कर लेंगे ऐसी ही हम सारी लड्डू तयार कर लेंगे इस टाइट से घुमाने से लड्डू हमारे एक दम गोल बनते हैं देखिए लड्डू मैंने बनाए है ऐसी ही मैंने और भी तयार कर लिये हैं ये लड़ू बन कर तयार हैं ये लड़ू टेस्ट में बहुत ही अच्छे लगते हैं और इनको बनाना भी बहुत आसान होता है 5-7 मिनिट में ये लड़ू बन के बिल्कुल तयार हो जाते हैं